जय हिंद साथियों, नमस्कार। CCC की धमाकेदार मैराथन क्लास मैं आप सभी के लिए आज लेकर आया हूं। जी हां दोस्तों, CCC की इस क्लास में आज हम डिस्कस करेंगे CCC का कंप्लीट मॉडल पेपर। जी हां, 100 क्वेश्चंस का कंप्लीट पैकेज आप सभी को आज की इस क्लास में मिलेगा। CCC में जो क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं उनका कलेक्शन आप सभी को आज की इस क्लास में मिलने वाला है, तो इस क्लास को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। दोस्तों, CCC exam के लिए कम समय में आप कैसे बेहतर तैयारी कर सकते हैं, आपका एग्जाम है तो एग्जाम के पहले आप कौन सा वीडियो देखकर जाएं, क्या पढ़ के जाएं जिससे आप आसानी से CCC exam को टॉप कर सकते हैं, तो उसका सोल्यूशन है हमारी CCC की महामैराथन क्लास। जी हां, CCC की एक क्लास कराएगी आपको CCC पास, तो इस क्लास को आप देखना मत भूलिएगा। 1100 क्वेश्चंस की ये कंप्लीट महामैराथन क्लास है जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप विजिट करेंगे Abhay Excel computer YouTube channel को, यहां पर वीडियोस के सेक्शन पर क्लिक करेंगे, then popular पर क्लिक करेंगे तो आपको ये वीडियो मिल जाएगा सबसे टॉप पर। साथ ही साथ लिब्रे ऑफिस से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसीलिए मैंने लिब्रे ऑफिस की भी कंप्लीट महामैराथन क्लास कराई है, तो इस क्लास को भी आप जरूर देख लीजिएगा। और वीडियो के नीचे हमारी CCC की सबसे best e book 2100 most important question की ई बुक की लिंक दी गई है, वहां से आप उसे डाउनलोड जरूर करिएगा ताकि आप आसानी से CCC exam की प्रिपरेशन कर सकें। और CCC के मॉक टेस्ट के लिए विजिट कर लीजिएगा abhayexcel.com। यहां पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आप CCC का कंप्लीट मॉक टेस्ट देकर अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है abhay excel की class. Let's begin in this topic. आज का पहला प्रश्न है, एक डॉट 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 को सेलेक्ट करने के लिए माउस पॉइंटर को सिलेक्शन बार पर ले जाकर डबल क्लिक करें। मतलब एक वर्ड या एक सेंटेंस या एक लेटर या एक पैराग्राफ, निम्न में से किसको सेलेक्ट करने के लिए माउस पॉइंटर को सिलेक्शन बार पर ले जाकर डबल क्लिक करना पड़ेगा। इन सभी क्वेश्चंस को आप सभी लोग मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चंस सही हुए हैं। अब यहां पर बात की गई है सिलेक्शन की, तो एक वर्ड को सिलेक्ट करने के लिए यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन फर्स्ट, एक वर्ड को सिलेक्ट करने के लिए। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस में साइड बार किस तरफ होता है, लेफ्ट, राइट, टॉप या फिर बॉटम? Side bar.
लिब्रे ऑफिस में साइड बार की शॉर्टकट की क्या होती है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आइए विद प्रैक्टिकल आपको समझाते हैं। अब यहां पर देखिए आपका लिब्रे ऑफिस इंप्रेस ओपन है। यह आपका दिया गया है क्या, साइड बार का सेक्शन। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, साइड बार। तो साइड बार कहां पर है आपका, राइट साइड में अवेलेबल है। यहां पर व्यू पे आप जाते हैं तो व्यू पे आपको ऑप्शन मिलता है साइड बार का, जिसकी शॉर्टकट की क्या होती है, तो Ctrl+F5 होती है साइड बार की शॉर्टकट की। तो CCC exam में क्वेश्चन पूछा जाता है कि लिब्रे ऑफिस राइटर में या लिब्रे ऑफिस कैल्क में साइड बार की शॉर्टकट की क्या है, तो Ctrl+F5 होती है। याद रखिएगा, Ctrl+F5 हमने कर दिया, साइड बार आपका हाइड हो गया। फिर से क्लिक कर दिया तो साइड बार यहां पर आपका शो हो जाता है। ठीक है, तो ये कहां पर अवेलेबल होता है, राइट साइड में होता है। और शॉर्टकट की क्या होती है, Ctrl+F5 होती है। अब next, what is meant by UI path. UI path से आप क्या समझते हैं, मींस यूआई पैथ क्या है। Robotic process automation software company है, रोबोट प्रोसेस है, कंप्यूटर वायरस है, या फिर नन ऑफ these. बताइए यूआई पैथ क्या है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार CCC exam में पूछा गया है। तो यूआई पैथ क्या है, आपकी एक सॉफ्टवेयर कंपनी ही है, मीन्स यह आपका robotic process automation software company है। अब CCC exam में यहां से एक क्वेश्चन और बनता है कि आरपीए का फुल फॉर्म क्या है। किसका फुल फॉर्म, आरपीए का। तो आरपीए का फुल फॉर्म होता है रोबोटिक प्रोसेस ऑटोमेशन, याद रखिएगा। अब नेक्स्ट, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर में अन्य पीढ़ी के कंप्यूटरों से क्या अंतर है। मीन्स जो फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटर हैं उस कंप्यूटर में अन्य पीढ़ी, अन्य जनरेशन के कंप्यूटरों से क्या अंतर है, दोनों में अंतर क्या है। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, साइंटिफिक कोड है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम है, या नन ऑफ this. बताइए फिफ्थ जनरेशन का कंप्यूटर अन्य जनरेशन के कंप्यूटर से अलग क्यों है। तो देखिए सब जनरेशन की क्या है, अपनी अपनी टेक्नोलॉजी है, और फिफ्थ जनरेशन की टेक्नोलॉजी सबसे एडवांस है। इसमें एआई का उपयोग किया जाता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट। ये क्या है, मेन अंतर है अन्य जनरेशन के कंप्यूटर से। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस बैंक द्वारा प्रथम आधार बेस्ड माइक्रो एटीएम शुरू किया गया? Which of the following bank has launched micro ATM on first basis? Fino payment bank, Axis bank, SBI या ICICI? बताइए कौन सा बैंक है जिसने प्रथम आधार बेस्ड माइक्रो एटीएम की शुरुआत की थी? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, एक्सिस बैंक ने। ठीक है, अब नेक्स्ट, एक प्रोग्राम जिसके द्वारा आप एक लिखित डॉक्यूमेंट तैयार करते हैं व वापस जाकर आवश्यकता अनुसार उसमें सुधार कर सकते हैं, उसे क्या कहते हैं? Tool bar, word processor, command या नन ऑफ these. तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, word processor. Word processor means जहां पर आप वर्ड टाइप करते हैं, जहां पर आप कोई लेटर बनाते हैं, कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, वही क्या है, वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है। जैसे MS office का उपयोग करते हैं तो MS office में आपको क्या मिलता है, MS word. MS word क्या है, आपका वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है। वैसे ही लिब्रे ऑफिस में आपको मिलता है लिब्रे ऑफिस राइटर, जो आपका वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है, जहां पर कोई भी आप डॉक्यूमेंट तैयार भी करते हैं और उसमें वापस जाकर आप कोई भी चेंजिंग करना चाहते हैं तो आप चेंज भी कर सकते हैं। अब next, what is the full form of Sarathi? Sarathi का फुल फॉर्म क्या है बताइए। What is the full form of Sarathi? काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि सारथी का फुल फॉर्म क्या है, सारथी पोर्टल के बारे में, कब लॉन्च किया गया, यह सब कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में सब कुछ पूछता है। ऑप्शंस हैं इसके sunrise advance application, rail travel help and information, service for advance application, rail travel help and information, saving on advance application, rail travel help and information या नन ऑफ this. सारथी किसके द्वारा डेवलप किया गया, किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यह आपका ministry of road transport and highway के द्वारा लॉन्च किया गया था। ठीक है, मीन्स परिवहन से संबंधित है आपका सारथी, सड़क परिवहन और राज्य मंत्रालय। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर है इसका option first, sunrised advance application, rail travel help and information. Option first is right. ठीक है, अब नेक्स्ट, What is IEEE 802.5? बताइए ये क्या है? टोकन बस है, टोकन रिंग है, ईथरनेट है या नन ऑफ these? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है। एक यहीं से पूछता है कि 802.11 ये क्या है, है ना, ये भी पूछता है। तो ये भी पार्ट है किसका? IEEE 802 series का ही है, पार्ट है, है ना। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? Option B, token ring. ये क्या है? आपका टोकन रिंग है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी कंप्यूटर भाषा कृत्रिम बुद्धि के लिए प्रयोग की जाती है? Which of the following computer language is used for artificial intelligence? Artificial intelligence मतलब AI। AI कब डेवलप हुआ, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में पूछा जाता है कि AI का फुल फॉर्म क्या है, कब डेवलप हुआ, किसके द्वारा डेवलप हुआ। तो AI का मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होता है, है ना। इसके फादर कौन है? जॉन मैकार्थी हैं। AI के फादर कौन है? जॉन मैकार्थी, याद रखिएगा। और कब डेवलप किया गया? तो 1956 में AI को डेवलप किया गया था। इसका उद्देश्य है मशीनों को बुद्धिमान बनाना, मीन्स मशीनों में मनुष्य की बुद्धिमत्ता को डेवलप करना AI का उपयोग है। ठीक है, तो यहां पर पूछा गया है कि कौन सी कंप्यूटर भाषा AI के लिए प्रयोग की जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Prolog. Option second is right. अब नेक्स्ट, जब आप लेफ्ट माउस कुंजी को दबाए रखते हैं और माउस को स्लाइड के चारों तरफ घुमाते हैं तो इसे क्या कहा जाता है? मूविंग, ड्रैगिंग, सेलेक्टिंग या हाईलाइटिंग। मीन्स लेफ्ट माउस कुंजी को दबाए रखते हैं और माउस को स्लाइड के चारों तरफ घुमाते हैं तो इसको हम बोलते हैं ड्रैग करना, dragging. Option second is right. अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर में विजार्ड किस मेनू में पाया जाता है? एडिट, फाइल, व्यू या फिर इंसर्ट। बताइए विजार्ड का ऑप्शन किस मेनू के अंतर्गत मिलता है? तो यहां पर देखिए कैल्क हमारा ओपन है, फाइल पर क्लिक करते हैं, न्यू पर जाते हैं और टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर लेते हैं, तो यहां पर हमारा ओपन हो जाएगा लिब्रे ऑफिस राइटर। अब लिब्रे ऑफिस राइटर में आप फाइल मेनू पर जाओगे तो यहां पर आपको ऑप्शन देखिए मिलता है विजार्ड का। पहला ऑप्शन न्यू का, जहां से आप न्यू डॉक्यूमेंट ओपन कर सकते हो। यहीं पर आपको मिलता है टेम्पलेट का ऑप्शन, जहां पर टेम्पलेट की शॉर्टकट की होती है Ctrl+Shift+N। ठीक है, ओपन करने के लिए Ctrl+O का उपयोग करते हैं। ऐसे ही यहाँ पर आपको मिलता है विजार्ड का ऑप्शन, है ना। तो विजार्ड में आप क्या कर सकते हैं, लेटर तैयार कर सकते हैं, फैक्स, एजेंडा, डॉक्यूमेंट कन्वर्टर, ये सारी चीजें यहाँ पर आपको मिलती हैं। तो विजार्ड का ऑप्शन कहाँ पर है, फाइल मेनू के अंतर्गत है। अब CCC exam में एक क्वेश्चन यहां से पूछ लिया जाता है कि सेव एज की शॉर्टकट की क्या है। तो सेव एज के लिए हम Ctrl+Shift+S का उपयोग करते हैं। किसका उपयोग करते हैं? Ctrl+Shift+S का उपयोग करते हैं। और सेव के लिए Ctrl+S का उपयोग करते हैं। कभी कभी CCC exam में पूछ लेता है कि प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट की क्या है। तो प्रिंट प्रीव्यू के लिए शॉर्टकट की होती है Ctrl+Shift+O। ठीक है, अब यहां पर राइट आंसर को टिक कर देते हैं, ऑप्शन बी is right. अब नेक्स्ट, किसी भी प्रकार का भंडारण जो इसके प्रसंस्करण में चरणों के बीच सूचना रखने के लिए उपयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? Any type of storage that is used for holding information between steps in its processing is CPU, intermediate storage, memory या none of these। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा intermediate storage, option B is right. अब नेक्स्ट, कंपाइलर उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदल देता है। बताइए, क्या कंपाइलर हाई लेवल लैंग्वेज को मशीनी लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम करता है? कंपाइलर है क्या, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। आपको पता होना चाहिए कंपाइलर क्या है, इंटरप्रेटर क्या है, कंपाइलर का उपयोग क्या है। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी फॉल्स। ठीक है, कंपाइलर का उपयोग क्या है यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कंपाइलर और इंटरप्रेटर है क्या, तो कंपाइलर आपका क्या है, एक लैंग्वेज ट्रांसलेटर है, है ना। और ये सभी क्या करते हैं, कंपाइलर और इंटरप्रेटर दोनों का काम वही है, दोनों लो लेवल लैंग्वेज या जो अदर लैंग्वेज हैं उनको मशीनी लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम करता है। अब दोनों में फर्क ये होता है कि एक एक बार में पूरे सिंटैक्स को ट्रांसलेट करता है और दूसरा एक बार में लाइन बाय लाइन, मतलब एक बार में एक लाइन को ट्रांसलेट करने का काम करता है। अब नेक्स्ट, How many bits in IPv6? IPv6 कितने बिट का होता है? 126, 128, 32 या फिर 64। IPv6 और IPv4 ये दोनों हैं क्या? तो इंटरनेट प्रोटोकॉल के वर्जन है। कौन है? इंटरनेट प्रोटोकॉल के वर्जन होते हैं। IPv4 कितने बिट का होता है? तो 32 बिट का होता है। और IPv6 कितने बिट का होता है? तो 128 बिट का होता है। Option B is right. अब नेक्स्ट, इंटेल कॉर्पोरेशन द्वारा लागू किया गया एक नाम जो उच्च गति MOS प्रौद्योगिकी के लिए कहा जाता है, LAP, HMOS, HDLC या none of these. Means Intel corporation द्वारा लागू किया गया एक नाम क्या है जो उच्च गति MOS प्रौद्योगिकी के लिए कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी HMOS। अब नेक्स्ट, जापानी पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटरों के आधार के रूप में किस भाषा को चुना गया? एल्गोल, कोबोल, प्रोलॉग या नन ऑफ these. तो फिफ्थ जनरेशन के कंप्यूटरों के आधार के रूप में प्रोलॉग भाषा को चुना गया था। Option C is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से ASP का पूरा नाम क्या होगा? ASP automatic speech recognition, active speech recognition, automatic speech spell recognition या नन ऑफ these. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? ASP का फुल फॉर्म, तो ASP का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटिक स्पीच रिकॉग्नाइजेशन। क्या होता है? Automatic speech recognition. अब नेक्स्ट, किस कंप्यूटर को यथासंभव कॉम्पैक्ट होने के लिए डिजाइन किया गया है? बताइए। मिनी कंप्यूटर को, सुपर कंप्यूटर को, माइक्रो कंप्यूटर को या नन ऑफ these. किस कंप्यूटर को यथासंभव कॉम्पैक्ट होने के लिए डिजाइन किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी माइक्रो कंप्यूटर। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा वेब ब्राउजर नहीं है? Which of the following is not a web browser? Mosaic, Yahoo, Safari या फिर एज।
तो मोज़ाइक भी आपका वेब ब्राउजर है, सफारी भी आपका वेब ब्राउजर है, एज भी आपका वेब ब्राउजर है, लेकिन याहू आपका वेब ब्राउजर नहीं है। अब CCC exam में एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि कौन सा पहला वेब ब्राउजर है या फर्स्ट वेब ब्राउजर कौन सा है? तो मोज़ाइक को पहला ग्राफिकल वेब ब्राउजर कहा जाता है। सफारी किसका है? तो एप्पल कंपनी का है, इसलिए इसको एप्पल सफारी भी कहते हैं। अब next, what is the full form of WPS? WPS का फुल फॉर्म क्या है? Wireless protected setup, world protected setup, WiFi protected setup या नन ऑफ these. बताइए, what is the full form of WPS? तो WPS का फुल फॉर्म होता है WiFi protected setup. Option C is right. अब नेक्स्ट, असेंबली भाषा में प्रयुक्त होने वाले चिन्ह कौन से हैं? The symbols used in an assembly language are codes, assembler या नन ऑफ these. तो असेंबली भाषा में जो कोड प्रयुक्त होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? निमोनिक कोड। क्या बोलते हैं? निमोनिक कोड बोलते हैं। ठीक है, ऑप्शन सेकेंड is right. अब next, can an entire folder be deleted at once with the kill command? क्या सभी फोल्डर एक बार में डिलीट हो जाएंगे जब हम किल कमांड का उपयोग करेंगे? किल मतलब क्या होता है? मारना, है ना। तो वैसे ही जब आप लाइनक्स या यूनिक्स का उपयोग करते हैं तो वहां पर किल कमांड का उपयोग सभी फोल्डर्स को एक बार में डिलीट करने के लिए ही किया जाता है। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसके बीच इंटरफेस प्रदान करने के लिए ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का उपयोग किया जाता है? ग्राफिकल यूजर इंटरफेस अर्थात यहां पर बात हो रही है GUI की, ठीक है। तो हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर किसके बीच में इंटरफेस प्रदान करने के लिए? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर इनके बीच में, या फिर यूजर एंड मशीन के बीच में, या सॉफ्टवेयर एंड यूजर के बीच में। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर, फटाफट बताइए। अब एक क्वेश्चन यहां से यह पूछा जाता है कि विंडोज, जैसे आप सभी लोग यूज करते हैं ना विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का, तो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम GUI पर आधारित है या CUI पर आधारित है? फटाफट बताइए।
तो विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम GUI पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम है, MS-DOS CUI पर आधारित ऑपरेटिंग सिस्टम था और GUI जो है graphical user interface is a user interface between software and user. ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, software and users. अब next, ASCII stand for, ASCII का फुल फॉर्म क्या है? American Standard Code for Information Interchange, American Security Code for Information Interchange, American Scientific Code for Information Interchange या नन ऑफ these. तो ASCII का फुल फॉर्म होता है American Standard Code for Information Interchange. ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, किसी चार्ट को संपादित करने के लिए निम्न में से क्या किया जाता है? Which of the following is done to edit a chart? Click on the triple chart object, click and drag the chart object, double click on the chart object या click on the chart object. Means कोई आपने चार्ट इंसर्ट किया है, उस चार्ट में आपको एडिट करना है, तो इसके लिए आप क्या करेंगे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा double click on the chart object. Chart object पर डबल क्लिक करेंगे तब वहां पर एडिट मोड ओपन हो जाएगा और आप एडिट कर सकते हो। अब नेक्स्ट, लिब्रेऑफिस कैल्क के नेम बॉक्स में क्या प्रदर्शित होता है? Column name, cell address, sheet name या none of these. Name box, तो यहां पर देखिए कैल्क ओपन है, ये आपका होता है फार्मूला बार और ये आपका होता है नेम बॉक्स। नेम बॉक्स में क्या प्रदर्शित करता है? तो सेल का एड्रेस नेम बॉक्स में प्रदर्शित करता है। तो यही यहां पर पूछा था, तो राइट आंसर इसका ऑप्शन बी, सेल एड्रेस। अब नेक्स्ट, एक कार्यक्रम जो अन्य कार्यक्रमों के विकास, मरम्मत या संवर्धन में नियोजित होता है उसे क्या कहा जाता है? A program that is employed in the development, repair or enhancement of other program is known as system software, software tool, application program या none of these.
तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा सॉफ्टवेयर टूल्स। किसी भी सॉफ्टवेयर के जो टूल्स होते हैं वो अन्य कार्यक्रमों के मीन्स अन्य प्रोग्राम के डेवलपमेंट, रिपेयर और एनहेंसमेंट के लिए उपयोगी होते हैं। अब नेक्स्ट, ई वॉलेट का इस्तेमाल करने के लिए 8 अंकों का सुरक्षा कोड और फिंगरप्रिंट दोनों महत्वपूर्ण होता है। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? ई वॉलेट का इस्तेमाल करने के लिए 8 अंकों का सुरक्षा कोड और फिंगरप्रिंट क्या दोनों इंपॉर्टेंट होता है? तो ये बिल्कुल आपका फॉल्स है। Option second is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस कमांड का उपयोग फाइलों की तुलना करने के लिए किया जाता है? मीन्स अगर आप ये चाहते हैं कि जैसे दो या दो से अधिक फाइल हैं उनको आप कंपेयर कर सको, तो आपस में तुलना करने के लिए किस कमांड का उपयोग करेंगे? DU, CMP, CP या COMP। Compare files. अब देखिए यहां पर अगर आप बात करें, एक चीज और आपको मिल जाती है कि अगर आप टेक्स्ट फाइल्स हैं उसको कंपेयर करना चाहते हैं तो DIFF command का उपयोग भी कंपेयर करने के लिए करते हैं, टेक्स्ट फाइल को कंपेयर कर सकते हैं। अब यहां पर पूछा है the command used to compare the files is known as, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, CMP command का उपयोग इस कार्य के लिए होता है। अब नेक्स्ट, कोडेड निर्देशों की सूची क्या कहलाती है? Algorithm, computer program, utility program या नन ऑफ these. तो कोडेड निर्देशों की सूची क्या कहलाती है? कंप्यूटर प्रोग्राम कहलाती है। Option B is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कुंजी संयोजन फोल्डर फाइल को स्थायी रूप से हटा देता है? Tab plus delete, shift plus delete, alt plus delete या enter plus delete. Which of the following key combination deletes the folder and file permanently? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option second, shift plus delete key का उपयोग किसी भी फाइल या फोल्डर को परमानेंटली डिलीट करने के लिए किया जाता है। नॉर्मली जब आप किसी फाइल या फोल्डर को डिलीट करते हैं तो वह रिसाइकल बिन में जाकर स्टोर हो जाती है, लेकिन परमानेंटली डिलीट करना है हमेशा के लिए तो शिफ्ट प्लस डिलीट का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा सर्च इंजन चाइना में उपयोग होता है? बताइए क्या होगा इसका right answer? Baidu, Google, Bing या फिर याहू। चाइना का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Baidu. Option first is right. अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी मेमोरी वोलाटाइल मेमोरी है? बताइए कौन सी मेमोरी वोलाटाइल मेमोरी है? रोम, रैम, पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क। वोलाटाइल, वोलाटाइल मतलब क्या होता है? स्थायी या अस्थायी। तो वोलाटाइल मतलब होता है अस्थायी, है ना, और नॉन वोलाटाइल का मतलब होता है स्थायी। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? रैम। रैम अस्थायी है, रोम स्थायी मानी जाती है। अब next, Libre Office pivot table feature को सपोर्ट करता है। बताइए क्या Libre Office pivot table feature को सपोर्ट करता है? तो लिब्रे ऑफिस कैल्क में ही आपको मिलता है ऑप्शन पाइवट चार्ट का, पाइवट टेबल का। जब आप इंसर्ट मेनू में जाते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है पाइवट टेबल का option, means Libre Office pivot table feature को सपोर्ट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option first true. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस विकल्प का उपयोग फाइल एक्सटेंशंस प्राप्त करने के लिए किया जाता है? Which of the following option is used to get the file extension? Size, extension, rename या प्रॉपर्टीज। बताइए। तो फाइल एक्सटेंशंस प्राप्त करने के लिए प्रॉपर्टीज का उपयोग किया जाता है। Option D is right. अब नेक्स्ट, निम्न में से नॉन इंपैक्ट प्रिंटर का प्रकार है। मतलब निम्न में से ऐसा कौन सा प्रिंटर है जो एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है? Daisy wheel printer, laser printer, line printer या ऑल ऑफ these. तो यहां पर इसका राइट आंसर है लेजर प्रिंटर। लेजर प्रिंटर आपका एक नॉन इंपैक्ट प्रिंटर है। सबसे तेज प्रिंटर कौन सा होता है? तो लेजर प्रिंटर होता है। CCC exam में एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि वर्तमान समय का सबसे लोकप्रिय प्रिंटर कौन सा है? तो लेजर प्रिंटर ही सबसे फेमस प्रिंटर है। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन डेटा और पासवर्ड की सुरक्षा करता है? बताइए। ऑथराइजेशन, नॉन रिप्रोडक्शन, एन्क्रिप्शन या ऑथेंटिकेशन। डेटा और पासवर्ड की सुरक्षा करने का काम कौन करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इंक्रिप्शन। ये डेटा और पासवर्ड दोनों की सुरक्षा करता है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी कमांड टूलबार के सब मेनू में नहीं पाई जाती है? Which of the following commands is not found in the sub menu of a toolbar? Drawing, find, arrow या एडिट पॉइंट। तो टूल बार के सब मेनू में आपको ड्राइंग भी मिलता है, फाइंड भी मिलता है, एडिट पॉइंट भी मिलता है, लेकिन एरो का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो ऑप्शन सी is right. अब नेक्स्ट, डिफरेंस इंजन कब निर्मित हुआ? मीन्स डिफरेंस इंजन का निर्माण कब हुआ? 1822, 1833, 1844 या 1823। डिफरेंस इंजन का विकास किसने किया? यह क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो चार्ल्स बेबेज ने 1822 ईस्वी में डिफरेंस इंजन का आविष्कार किया था। राइट आंसर इसका ऑप्शन फर्स्ट। अब next, what is the value of formula equal count 5, 2, 8? बताइए, अगर हम लिब्रे ऑफिस कैल्क में फार्मूला इक्वल काउंट 5, 2, 8 का उपयोग करेंगे तो हमारा राइट आंसर क्या आएगा? लिब्रे ऑफिस कैल्क के फार्मूले से संबंधित एक वीडियो मैंने अपलोड किया है, नेम है फार्मूला कैप्सूल। यूट्यूब पर सर्च कर लेंगे formula capsule by Abhay Excel computer, तो आपको यह वीडियो मिल जाएगा। तो काउंट फार्मूला क्या करता है? आपके नंबर्स की काउंटिंग करता है। क्या करता है? नंबर्स के काउंटिंग करता है। मतलब जैसे यहाँ पर 5, 2 और 8 हैं तो कितने नंबर्स हो गए? 3 नंबर्स हो गए। तो राइट आंसर से क्या आ जाएगा? ऑप्शन बी। ठीक है, ऑप्शन बी 3। चलिए यहाँ पर देखिए 5, 2 और 8 है ना। सॉल्व कैसे करते हैं यह भी आप जान लीजिए, कैसे इसको हम सॉल्व करेंगे। सॉरी, यहाँ पर 5 भी लिखना है और 2 भी लिखना है। तो यहाँ पर इक्वल, Count 852 bracket close और इंटर। तो राइट आंसर कितना आ गया? 3 ही आएगा। यहाँ पर वैल्यू हम कितनी भी लिखें, 100 नहीं 1000 लिख दें तब भी आंसर 3 ही आएगा, क्योंकि यहाँ पर नंबर्स की काउंटिंग करता है और वो 3 है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा Libre Office Writer template file का एक्सटेंशन है? .xtml, .odt, .xltx या .ott। बताइए। Libre Office Writer template file का एक्सटेंशन होता है .odt। क्या होता है? .odt। Option B is right. अब नेक्स्ट, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में प्रयुक्त होता था। बताइए, तीसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में क्या प्रयुक्त होता था? Vacuum tube, transistors, integrated circuit या नन ऑफ these. तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, integrated circuit chip, जिसे बोलते हैं IC chip. Means third generation के कंप्यूटर में आईसी चिप का उपयोग होता था। ठीक है, आईसी चिप किसकी बनी होती है? तो आईसी चिप बनी होती है किसकी? सिलिकॉन की। किसकी? सिलिकॉन की बनी होती है। और आईसी चिप का निर्माण किसने किया? तो जेएस किल्वी और रॉबर्ट नोई ने किया था। किसने? जेएस किल्वी और रॉबर्ट नोई ने इसको डेवलप किया था, याद रखिएगा। अब एक क्वेश्चन CCC exam में यह भी पूछा जाता है कि सिलिकॉन वैली कहां पर है? तो बेंगलुरु में है। और एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि किस सिटी को सिलिकॉन सिटी कहते हैं? तो बेंगलुरु को सिलिकॉन सिटी भी कहते हैं। अब नेक्स्ट, डिजी लॉकर में सेव कर सकते हैं, मीन्स कितने MB तक का डाटा एक बार में स्टोर कर सकते हैं? 30 MB, 25 MB, 10 MB या फिर 12 MB। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 10 MB। Digi locker में 10 MB तक का डाटा आप स्टोर कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, निम्न में से OLX किस पर आधारित है? OLX C2B, C2C, B2B या B2C।
तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? OLX। OLX आपने नाम सुना होगा ना, सामान बेचने का, है ना, कि जहां पर आप अपना सामान बेच सकते हो, तो यह C2C के अंतर्गत आता है। Option C is right. अब नेक्स्ट, निम्न में से किस मेमोरी में रखा डेटा अस्थायी होता है और कंप्यूटर बंद होने पर स्वतः नष्ट हो जाता है? Random access memory, read only memory, compact disk या फ्लॉपी डिस्क। बताइए, निम्न में से किस मेमोरी में रखा डेटा अस्थायी होता है और कंप्यूटर बंद होने पर स्वतः नष्ट हो जाता है? तो इसका राइट आंसर जाएगा option first, random access memory. RAM में जो डेटा स्टोर होता है वह अस्थायी होता है। अब नेक्स्ट, TCP में संदेशों का प्रसारण शुरू होने से पहले गंतव्य का मार्ग आवंटित किया जाता है। बताइए, in TCP the path of the destination is allocated before the transmission of the message against. TCP full form transmission control protocol. Internet का स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल माना जाता है TCP/IP, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट ट्रू, बिल्कुल सही है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तम गुणवत्ता वाला ग्राफिक्स प्रिंटर है? Laser printer, plotter, inkjet printer या डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर। बताइए, उच्च गुणवत्ता वाला ग्राफिक्स प्रिंटर निम्न में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्लॉटर। प्लॉटर आपका क्या है? बेस्ट क्वालिटी ग्राफिक्स प्रिंटर है। अब नेक्स्ट, SMTP में M से क्या तात्पर्य है? SMTP mail, mailing, mobile या ऑल ऑफ these. तो SMTP का फुल फॉर्म क्या होता है? Simple mail transfer protocol. क्या होता है? Simple mail transfer protocol. ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option first mail. अब next, non numeric LibreOffice Calc किस अलाइनमेंट में होता है? बताइए, which alignment contains non numeric LibreOffice Calc.
राइट, लेफ्ट, सेंटर या जस्टिफाइड। तो यहां पर देखिए, हम कोई नंबर लिखते हैं तो नंबर का अलाइनमेंट क्या है? राइट। और कोई टेक्स्ट लिखते हैं तो टेक्स्ट का अलाइनमेंट क्या है? लेफ्ट। मीन्स टेक्स्ट का अलाइनमेंट जो नॉन न्यूमेरिक वैल्यू है उसका अलाइनमेंट लेफ्ट और न्यूमेरिक वैल्यू का अलाइनमेंट क्या है? राइट होता है। तो यही यहां पर पूछा गया कि नॉन न्यूमेरिक वैल्यू का अलाइनमेंट क्या होता है, तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? लेफ्ट होता है। Option second is right. अब नेक्स्ट, में से USSD में किसका उपयोग किया जाता है? Which of the following is used in USSD? MPIN, email, OTP या इनमें से कोई नहीं। बताइए। USSD का फुल फॉर्म भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, CCC exam में काफी बार पूछा जाता है। कई बार क्या होता है कि आपको बहुत सारे सिंपल से क्वेश्चंस मिल जाते हैं और कई बार क्या है कि क्वेश्चन सिंपल रहता है लेकिन उसको थोड़ा सा घुमा फिरा के पूछता है, मीन्स थोड़ा सा क्रिटिकल बना देता है, तो आपको समझना होगा कि वो कहना क्या चाह रहा है। तो USSD unstructured supplementary service data होता है। USSD का फुल फॉर्म नोट कर लीजिएगा, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है। USSD आपका क्या है? GSM network पर आधारित है। किस पर? GSM network पर आधारित है USSD। USSD सेवा का आप लाभ उठाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कोड अप्लाई करना पड़ेगा *99#। ठीक है, इस कोड के माध्यम से आप निम्न में से USSD में किसका उपयोग किया जाता है? Which are the following is used? निम्न में से USSD में किसका उपयोग किया जाता है? Which are the following is used in USSD? MPIN, email, OTP या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। USSD का फुल फॉर्म क्या है, यह भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, CCC exam में काफी पूछा जाता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा। ठीक है, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है इसका फुल फॉर्म, और यह GSM cellular network पर आधारित है।
अब एक क्वेश्चन एग्जाम में यह पूछा जाता है कि यूएसएसडी का उपयोग कैसे करते हैं, मीन्स इस सर्विस का लाभ उठाने के लिए हम किस कोड का उपयोग करते हैं। तो यूएसएसडी सेवा का लाभ उठाने के लिए *99# का उपयोग करते हैं। किसका? *99# का उपयोग करते हैं इस सेवा का लाभ उठाने के लिए। इसके माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं, फंड ट्रांसफर भी कर सकते हैं, है ना, लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं, एमपिन चेंज कर सकते हैं, मीन्स आपका जो यूपीआई का पिन है वह भी आप चेंज कर सकते हैं। ठीक है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यूएसएसडी में किसका उपयोग किया जाता है, तो ना ही इसका उपयोग है, ना ही इसका उपयोग है, ना ही इसका उपयोग है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं है ना, क्योंकि नॉर्मली आप अपने मोबाइल नंबर से जो भी आपका नंबर रजिस्टर्ड है *99# प्रेस करेंगे और डायल कर देंगे तो वहां पर यूएसएसडी सर्विस ओपन हो जाएगी, लिख के आ जाएगा welcome to 99#। उसके बाद जो भी सर्विसेज वहां पर आपको मिलेंगी वो सारी सर्विसेज आपके सामने आ जाएंगी। ठीक है, अब नेक्स्ट, जब किसी को ईमेल भेजा जाता है तो कौन सी लाइन संदेश की सामग्री का वर्णन करती है, बताइए। When an email is sent to someone, which lines describe the content of the message? Content, to, subject या CC। तो आपने ईमेल का उपयोग किया होगा तो आपको पता ही होगा कि वहां पर कंटेंट नाम की कोई लाइन तो होती नहीं है। टू में जिसको मैसेज भेजते हैं उसका एड्रेस लिखते हैं और सब्जेक्ट में क्या भेज रहे हैं ये लिखते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी सब्जेक्ट। ठीक है ना, सब्जेक्ट ही आपके कंटेंट का वर्णन करती है कि आप क्या सेंड कर रहे हैं। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित किसके द्वारा बिंग बनाया गया था? मीन्स निम्न में से ऐसा कौन है जिसके द्वारा बिंग को डेवलप किया गया था। अब बिंग क्या है आपको अच्छे से पता होना चाहिए क्योंकि कई सारे क्वेश्चन इससे भी एग्जाम में बनते हैं। तो बिंग आपका माइक्रोसॉफ्ट से संबंधित है, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा बनाया गया था बिंग को। ठीक है, ऑप्शन सी is right. अब बिंग आपका कितनी लैंग्वेज में अवेलेबल है यह भी क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और बिंग है क्या? आपका एक सर्च इंजन है। क्या है? सर्च इंजन है। ठीक है, और कितनी लैंग्वेज में अवेलेबल है? तो यह आपका 40 लैंग्वेज में, 40 लैंग्वेज में अभी अवेलेबल है।
अब नेक्स्ट, एक चीज यहां पर और नोट कर लीजिए कि बिंग को कब डेवलप किया गया है ना, तो बिंग डेवलप किया गया था 3 जून 2009 को, ये लॉन्च कर दिया गया था। कब? 3 जून 2009 को। अब नेक्स्ट, नेम बॉक्स कहां दिखाई देता है? फार्मूला बार के दाएं, फार्मूला बार के बाएं, फार्मूला बार के नीचे या इनमें से कोई नहीं। नेम बॉक्स कहां दिखाई देता है? तो यहां पर जब आप कैल्क को ओपन करोगे तो कैल्क में आपको मिलता है फार्मूला बार, नेम बॉक्स, ये सब कुछ। अब एक क्वेश्चन यहां से बनता है कि फार्मूला बार में क्या प्रदर्शित करता है, है ना, या नेम बॉक्स में क्या प्रदर्शित होता है, क्या शो होता है, तो वह भी आपको पता होना चाहिए। नेम बॉक्स नाम से प्रतीत होता है एक ऐसा बॉक्स जहां पर नाम दिखता है, है ना। जैसे कि आपके एक्सेल में, आपकी स्प्रेडशीट में जो रो कॉलम होते हैं, जो सेल होते हैं, जो सेल का एड्रेस है वो शो करता है नेम बॉक्स में। और ये है क्या? Formula bar. तो फार्मूला बार के लेफ्ट साइड में, है ना, फार्मूला बार के लेफ्ट साइड में आपको मिलता है नेम बॉक्स। एक्टिव सेल का जो कंटेंट है वो आपको दिखता है कहां पर? फार्मूला बार में। जैसे हमने यहां पर क्या लिखा, ए लिखा है अभी, है ना, तो यहां पर क्या दिख रहा है? ए। अभय लिख दिया तो यहां क्या दिख रहा है? अभय। मींस एक्टिव सेल के कंटेंट को दर्शाने का काम करता है फार्मूला बार। तो फार्मूला बार के बाएं होता है नेम बॉक्स, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्न में से किस लैंग्वेज में लिखे प्रोग्राम को कंप्यूटर बिना किसी ट्रांसलेटर की मदद से पढ़ लेता है? हाई लेवल, मशीनी लेवल, बोथ या नन ऑफ these? बताइए। तो मशीनी लैंग्वेज में लिखे गए प्रोग्राम को कंप्यूटर बिना किसी ट्रांसलेटर की मदद से पढ़ लेता है। अब next, the full form of IMEI is international mobile equipment identity. क्या IMEI का full form international mobile equipment identity होता है? तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका उपयोग गणना करने के लिए किया जाता है? Which of the following is used to calculate? LibreOffice Calc, Writer या फिर इम्प्रेस? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फर्स्ट, लिब्रेऑफिस कैल्क। देखिए सभी का काम डिवाइडेड है, आप राइटर में भी जोड़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, वहां पर भी आपको जोड़ने का ऑप्शन मिलेगा, लेकिन जो कैलकुलेशन का मेन काम है, है ना, कि कैलकुलेशन किसके द्वारा की जाएगी, तो लिब्रेऑफिस कैल्क के द्वारा की जाती है, ठीक है।
राइटर का काम क्या है? डॉक्यूमेंट को क्रिएट करना। इंप्रेस का काम क्या है? प्रेजेंटेशन को बनाना। और कैल्क का काम क्या है कि डाटा तैयार करना, कैलकुलेशन करना, ये उसका काम होता है। अब नेक्स्ट, विंडोज एक्सप्लोरर को ओपन करने की शॉर्टकट की क्या है? Window key plus E, Windows key plus W, window plus O या कंट्रोल प्लस ओ। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो window plus E, Windows Explorer को ओपन करना है तो विंडो की के साथ में ई आप प्रेस करेंगे तो आपका ओपन हो जाएगा विंडोज एक्सप्लोरर। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस मेनू में सेल एडिट मोड विकल्प लिब्रे ऑफिस कैल्क में पाया जाता है? मीन्स लिब्रे ऑफिस कैल्क के अंतर्गत किस मेनू में सेल एडिट मोड पाया जाता है? फाइल, टूल्स, एडिट या फिर फॉर्मेट। तो यहां पर देखिए कैल्क आपका ओपन है, यहां पर एडिट ऑप्शन पे आप जाते हैं तो यहां पर आपको मिलता है सेल एडिट मोड, जिसकी शॉर्टकट की होती है F2। Means अगर जैसे कि ये सेल है, अभय लिखा हुआ है, इसमें कुछ एडिट करना है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, नॉर्मली या तो आप यहाँ पर डबल क्लिक कर दें तब ये ओपन हो जाएगा, नहीं तो यहाँ पर आप एडिट पे जाएं, सेल एडिट मोड पे आप क्लिक कर देंगे तब देखिए एडिट मोड में आ गया। अब यहाँ पर जो भी आपको लिखना है वो आप लिख सकते हो। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पर आप लिख सकते हो। मींस एडिट पे जाओ, सेल एडिट मोड, या इसकी शॉर्टकट की आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो, क्या होती है, F2 होती है। ठीक है, याद रखिएगा। अब यहां पर राइट आंसर ऑप्शन सी। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प टूल बार के सब मेनू में नहीं दिया गया है? एरो, फाइंड, एडिट या फिर ड्राइंग। बताइए, which of the following option is not given in the sub menu of tool bar? देखो एरो भी मिल जाएगा, फाइंड मिल जाएगा, ड्राइंग मिल जाएगा, एडिट नहीं मिलता। ठीक है, ऑप्शन सी is right. अब नेक्स्ट, जिसको ईमेल सेंड करना है उसका ईमेल निम्न में से किसमें लिखा जाएगा? बताइए, टू, फ्रॉम, सीसी या बीसीसी। तो मेल भेजने वाले का कंटेंट टू में लिखते हैं, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, मनरेगा किससे संबंधित है? व्यापार, पर्यटन, रोजगार या फिर नोटा, इनमें से कोई नहीं।
तो मनरेगा आपका रोजगार से संबंधित है, ऑप्शन सी is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसका उपयोग डेस्कटॉप पर आइकन छिपाने के लिए किया जाता है? Which of the following is used to hide icon on the desktop? बताइए। Desktop icon, disappear, hidden, hide shortcut या हाइड आइकन। तो डेस्कटॉप पर आइकन को छिपाने के लिए हाइड आइकन का उपयोग करते हैं, ऑप्शन डी is right. अब next, what is meant by PPF? PPF से आप क्या समझते हैं? Public provident fund, public provident fund, private provident fund या इनमें से कोई नहीं। Public profile fund, public provident fund या प्राइवेट प्रोविडेंट फंड। तो पीपीएफ का मतलब होता है पब्लिक प्रोविडेंट फंड, ठीक है, ऑप्शन बी is right. अब next, what is the shortcut key for unformatted text? क्या अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट की शॉर्टकट की Ctrl+Alt+Shift+V होती है? बताइए। यहां पर देखिए कैल्क ओपन है, एडिट पे आप जाते हैं, पेस्ट स्पेशल पे जाओ तो यहां पर ऑप्शन मिलेगा पेस्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट, जिसकी शॉर्टकट की क्या है? Ctrl+Alt+Shift+V होती है। क्या होती है? Ctrl+Alt+Shift+V। Paste special के लिए Ctrl+Shift+V का उपयोग करते हैं। यहां पर भी वही कहा गया है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ट्रू। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा लिब्रे ऑफिस कैल्क टेम्पलेट फाइल का एक्सटेंशन है? लिब्रे ऑफिस राइटर का था तो .ott था, यहां पर पूछा है Libre Office Calc template file का एक्सटेंशन, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा .ots। क्या हो जाएगा? .ots। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, .ots। अब नेक्स्ट, एटीएम के पीछे सीवीवी नंबर कितने डिजिट का होता है? 6, 5, 4 या फिर 3। सीवीवी का मतलब कार्ड वेरिफिकेशन वैल्यू, और एटीएम के पीछे सीवीवी होता है 3 डिजिट का। Option D is right. अपनी ओटीपी, अपना सीवीवी, अपना पिन कभी भी किसी के भी साथ शेयर नहीं करना चाहिए। अब नेक्स्ट, टेलीग्राम के निर्माता कौन हैं? John Koum and Brian Acton, Nikolai and Pavel Durov, Jack Dorsey, Mark Zuckerberg. बताइए कौन है टेलीग्राम के फाउंडर? अगर आप सभी ने भी अभी तक टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन नहीं किया है तो आप abhay excel सर्च करके टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन कर लीजिए, जहां पर हम पर डे कराते हैं CCC O level का क्विज, आपको मिल जाता है वहां पर CCC का PDF। तो आप फटाफट हमें ज्वाइन जरूर करिएगा, ठीक है। तो यहां पर टेलीग्राम के निर्माता कौन है पूछा गया है, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा option B, Nikolai and Pavel Durov. इन दोनों भाइयों ने मिलकर टेलीग्राम का आविष्कार किया था। टेलीग्राम को हिंदी में क्या कहते हैं? तो हिंदी में इसको बोलते हैं तार। क्या बोलते हैं? तार बोलते हैं, याद रखिएगा। कभी कभी इंग्लिश में आपको नहीं समझ में आया या हिंदी में नहीं समझ में आया तो इंग्लिश और हिंदी दोनों आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि कभी कभी एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश में आ जाता है, ठीक है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस शॉर्टकट कुंजी का उपयोग लिब्रे ऑफिस में किसी डॉक्यूमेंट से बाहर निकलने के लिए करते हैं? Ctrl+I, Ctrl+W, Ctrl+Q या Ctrl+R। अब यहां पर सिर्फ और सिर्फ बात की गई है कि किसी शॉर्टकट की के माध्यम से डॉक्यूमेंट से बाहर आना है, मीन्स जो करंट डॉक्यूमेंट है उससे हमें बाहर आना है। तो पर्टिकुलर किसी डॉक्यूमेंट से बाहर आना है तो उसके लिए Ctrl+W का उपयोग करेंगे। दो चीजें हैं, Ctrl+W या Ctrl+Q। Ctrl+Q से क्या होता है कि आप लिब्रे ऑफिस से बाहर आ जाओगे, मतलब लिब्रे ऑफिस ही आपका क्लोज हो जाएगा। लेकिन Ctrl+W means Ctrl+W से क्या होगा कि प्रेजेंट टाइम पर जो डॉक्यूमेंट ओपन है, प्रेजेंट टाइम पर जो भी विंडो ओपन है वो आपकी बंद हो जाएगी। इसीलिए यहां पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, Ctrl+W, ठीक है। अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर में सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की क्या होती है? Ctrl+Shift+B, Ctrl+Shift+P, Shift+P या नन ऑफ these. बताइए सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट की क्या है? देखिए दो चीजें होती हैं, एक सुपर स्क्रिप्ट एक सब स्क्रिप्ट। तो सुपर स्क्रिप्ट के लिए क्या उपयोग करते हैं? Ctrl+Shift+P का उपयोग करते हैं। ऐसे ही सब स्क्रिप्ट के लिए Ctrl+Shift+B का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किससे डिलीट किए गए मेल को रिकवर किया जा सकता है? Inbox, spam folder, junk folder या फिर ट्रैश। बताइए किससे डिलीट किए गए मेल को रिकवर किया जा सकता है? मीन्स जो मेल डिलीट हो गई है उसे कहां से स्टोर करेंगे?
तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ट्रैश मेल। अब एक क्वेश्चन यहां से एग्जाम में और पूछा जाता है कि डिलीट की गई मेल कहां पर स्टोर होती है, तो ट्रैश में स्टोर हो जाती है और ट्रैश से 30 दिनों तक आप रिस्टोर कर सकते हो। 30 दिनों बाद वह ऑटोमेटिक डिलीट हो जाती है परमानेंटली। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी मार्जिन लिब्रे ऑफिस राइटर में उपलब्ध नहीं है? बताइए, वर्टिकल, सेंटर, हॉरिजॉन्टल या फिर बॉटम। कौन सी मार्जिन अवेलेबल नहीं है? तो वर्टिकल है, सेंटर नहीं है, हॉरिजॉन्टल है और बॉटम है। ठीक है, तो यहां पर right answer option B, centre. ये मार्जिन अवेलेबल नहीं, ये अलाइनमेंट होता है। अब next, what is meant by ODS? ODS का क्या मतलब है? Open document system, open document spreadsheet, open double spreadsheet या नन ऑफ these. बताइए। ODS काफी इंपॉर्टेंट है ODS। अब ऐसे आप देखो तो ODS का एक्सटेंशन है ना, मतलब ODS किसका एक्सटेंशन है यह भी आपके एग्जाम में पूछा सकता है। तो जैसे आप लिब्रे ऑफिस राइटर का उपयोग करते हैं तो .odt होता है, है ना। ODS Libre office Calc का और इम्प्रेस का होता है ODP। ठीक है, वैसे ODS का एक फुल फॉर्म और आपको मैं बताऊं, ODS का full form operational data store भी होता है। क्या होता है? ऑपरेशनल डाटा स्टोर भी होता है ODS का फुल फॉर्म। तो यहां पर ODS का मतलब open document system, option first is right. अब नेक्स्ट, BCC का इस्तेमाल करके मेल में क्या अंतर आता है? कोई अंतर नहीं आता। एक साथ कई लोगों को समान मेल भेज सकते हैं और किसी को भी पता भी नहीं चलेगा। मैसेज स्वतः कॉपी हो जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो BCC का काम क्या है कि एक साथ कई लोगों को समान मेल भेज सकते हैं और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि यह मेल और किसके किसके पास भेजी गई है। अब नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कानूनी रूप से हैकिंग करता है? Which of the following is legal hacking? Cyber hackers, ethical hackers, non ethical hackers या नन ऑफ these.
तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी, एथिकल हैकर कानूनी रूप से हैकिंग करते हैं। Option B is right. अब नेक्स्ट, पर्सनल कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरी में शामिल है ROM only, RAM only, RAM और रोम या इनमें से कोई नहीं। तो प्राइमरी मेमोरी के पार्ट रैम और रोम दोनों हैं, है ना। तो यहां पर क्या हो जाएगा? Both RAM and ROM. Option C is right, क्योंकि ये दोनों शामिल होते हैं। अब next, Windows plus shift plus S shortcut कुंजी का प्रयोग विंडोज 10 में स्क्रीनशॉट के लिए किया जाता है। बताइए, क्या विंडोज 10 में विंडोज प्लस शिफ्ट प्लस S का उपयोग स्क्रीनशॉट लेने के लिए करते हैं? ट्रू या फॉल्स? तो ट्रू है, ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर के लिए अच्छा इंटरनेट नेटवर्क प्रदान करता है? LAN cable, optical fibre cable, twisted pair cable या इनमें से कोई नहीं। बताइए कौन सा कंप्यूटर के लिए अच्छा नेटवर्क प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लैन केबल। ये कंप्यूटर के लिए अच्छा नेटवर्क प्रोवाइडर है। Option first is right. अब नेक्स्ट, व्यावसायिक रूप से उपलब्ध प्रथम माइक्रोप्रोसेसर चिप का नाम क्या था? इंटेल 8008, इंटेल 4004, इंटेल 8080 या नन ऑफ these. पहला माइक्रोप्रोसेसर कौन सा था? तो इंटेल 4004 था। किस कंपनी द्वारा डेवलप किया गया? इंटेल कंपनी द्वारा डेवलप किया गया। कब? 1970 में, ठीक है, 1970 में इसे डेवलप किया गया था। अब नेक्स्ट, प्रेजेंटेशन का पेज डॉट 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 से बना होता है। मीन्स प्रेजेंटेशन का पेज किससे बना होता है? डेटाबेस, स्लाइड्स, सीट्स या ऑल ऑफ these. तो प्रेजेंटेशन का पेज स्लाइड्स से बना होता है। Option B is right. अब नेक्स्ट, फायरवॉल कंप्यूटर को अनाधिकृत पहुंच से बचाने के लिए एक दीवार है। A firewall is a wall to protect a computer from unauthorized access. True या false? तो बिल्कुल सही बात है, फायरवॉल को कंप्यूटर का सुरक्षा घेरा कहा जाता है। Option first is right. अब नेक्स्ट, एक नई तकनीकी जो कृत्रिम दुनिया बनाने की क्षमता प्रदान करती है और लोगों के साथ बातचीत करती है, उसे क्या कहा जाता है? मतलब उसे क्या कहते हैं?
Alternative reality, virtual reality, 3D reality या नन ऑफ these. बताइए। तो इसका राइट आंसर जाएगा virtual reality, option B is right. अब next, what is the meaning of M banking? M banking की मीनिंग क्या है? Managing banking, manage banking, mobile banking या नेट बैंकिंग। बताइए, what is the meaning of M banking? M banking का मतलब मोबाइल बैंकिंग होता है। ऑप्शन सी is right. ठीक है, अब नेक्स्ट, हैकर एक ऐसा इंसान होता है जो बिना आपकी अनुमति के आपके कंप्यूटर को एक्सेस कर सकता है। हैकर कहते हैं सिस्टम हैक हो गया तो आपसे पूछ के थोड़ी ना करता है, आपकी अनुमति के बिना ही काम करता है। Option first is right. अब नेक्स्ट, निम्न में से किसका उपयोग सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में नहीं किया जाता है? Magnetic disk, semiconductor memory, magnetic tape या हार्ड डिस्क ड्राइव। बताइए किसका उपयोग सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में नहीं किया जाता है? देखिए हार्ड डिस्क ड्राइव तो सेकेंडरी स्टोरेज के रूप में है ही है, है ना। सेमीकंडक्टर मेमोरी, मैग्नेटिक डिस्क का भी उपयोग करते हैं, मैग्नेटिक टेप भी आपका स्टोरेज ही है। तो यहां पर right answer semiconductor memory, option B is right. अब नेक्स्ट, लिब्रे ऑफिस राइटर में बुलेट ऑफ करने की शॉर्टकट की क्या है? F12, Shift plus F12, Control plus F12 या नन ऑफ these. देखिए यहाँ पर कैल्क ओपन है, फाइल पे क्लिक किया, न्यू पे क्लिक किया, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर क्लिक कर दिया तो लिब्रे ऑफिस राइटर आपका ओपन हो गया है। अब राइटर में फॉर्मेट पे जाते हैं, यहाँ पर देखो आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे टेक्स्ट का ऑप्शन मिलता है, स्पेसिंग का ऑप्शन मिलता है, अलाइन टेक्स्ट का आपको ऑप्शन मिलता है, यहीं पर आपको बुलेट एंड नंबरिंग का ऑप्शन भी मिलता है, है ना, जहां से आप बुलेट्स और नंबर्स लगा सकते हो। जैसे यहाँ पर अलग अलग बुलेट्स हैं, अलग अलग नंबर्स दिए गए हैं, है ना। तो यहीं पर आप जाओगे लिस्ट के ऑप्शन पे, तो यहाँ पर देखिए unordered list, ordered list, no list, move item down, move item up, ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। ऐसे ही टेक्स्ट पे आप जाएं तो यहाँ पर देखिए bold, italic, underline, increase size, decrease size, upper case, lower case, cycle case, इनकी आप शॉर्टकट की को जरूर नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये सब कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है इन सभी के शॉर्टकट की से संबंधित क्वेश्चंस, है ना।
अब यहां पर देखिए नो लिस्ट के लिए इसका उपयोग करते हैं। अनऑर्डर्ड लिस्ट, अनऑर्डर्ड लिस्ट मतलब हो गया बुलेट्स, है ना। तो इसके लिए किसका उपयोग करते हैं? Shift plus F12। और ऑर्डर लिस्ट का मतलब कि यहाँ पर नंबरिंग जो चल रही है ऑर्डर लिस्ट कहलाती है, तो ये आपका F12 है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शिफ्ट प्लस F12, मतलब बुलेट का मतलब अनऑर्डर्ड लिस्ट होता है। अब नेक्स्ट, सेल को कॉपी करने के लिए आप कंट्रोल की को कब पकड़ेंगे और साथ ही साथ सेल को होल्ड करेंगे? When copying more than one cell, few cells are visible in windows, you do not want to refer to absolute reference, do different work between cells and are visible in both windows. Cell को कॉपी करने के लिए कंट्रोल की को कब पकड़ेंगे और साथ ही साथ सेल को होल्ड करेंगे? तो जब हमें एक से अधिक सेल को सेलेक्ट करना होता है तो आप कंट्रोल को प्रेस करेंगे और माउस की मदद से उस पर क्लिक करते हुए चले जाएंगे, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? When copying more than one cell. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी सबसे तेज कार्य करती है? SRAM, DRAM, SDRAM या नन ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, SRAM सबसे तेज कार्य करती है। Option first is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित सभी पोस्ट स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित हैं सिवाय, मीन्स निम्न में से ऐसा कौन है जो स्प्रेडशीट से संबंधित नहीं है? वर्कशीट, सेल, फार्मूला या वायरस डिटेक्शन। तो वर्कशीट भी है, सेल भी है, फार्मूला भी है, लेकिन वायरस डिटेक्शन ये स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर से संबंधित नहीं है। Option D is right. अब नेक्स्ट, इनसाइक्लोपीडिया के लिए निम्न में से कौन सी वेबसाइट सबसे उत्तम है? Which of the following website is best for encyclopedia? Google, Ask, Wikipedia या फिर याहू। तो इनसाइक्लोपीडिया के लिए निम्न में से सबसे अच्छी वेबसाइट, सबसे बेस्ट, उत्तम कौन है? विकीपीडिया है। Option C is right. अब नेक्स्ट, मोशन पिक्चर क्लिप को बदलने के लिए किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है? What type of software is used to replace motion picture clips? Drawing, video editing, painting या कंप्यूटर डिजाइन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा video editing. Option B is right. अब नेक्स्ट, फुट नोट कहां प्रयोग किया जाता है? बताइए, where is footnote used? Above the page, end of page, left side या सेंटर।
तो फुट नोट का उपयोग एंड ऑफ पेज करते हैं ना, पेज के लास्ट में। Option B is right. अब नेक्स्ट, आरटीजीएस भुगतान नेटवर्क का रखरखाव कौन करता है? मीन्स आरटीजीएस नेटवर्क का रखरखाव कौन करता है? एनपीसीआई, आईआरडीए, एसईबीआई या आरबीआई? तो आरटीजीएस भुगतान नेटवर्क का रखरखाव आरबीआई करता है। Option D is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन लाइनक्स के निर्माता हैं? लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, है ना, तो लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के फाउंडर कौन है, उसके डेवलपर कौन है? Mike Krieger, Kevin Systrom, Jack Dorsey या लाइनस टोरवाल्ड्स। तो राइट आंसर इसका लाइनस टोरवाल्ड्स, इन्होंने ही लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का विकास किया था। अब next, mobile device management feature not available in Windows 10। क्या विंडोज 10 में मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट फीचर उपलब्ध नहीं है? तो यह आपका बिल्कुल फॉल्स है। Option second is right. अब next, what is the full form of ICT? ICT का फुल फॉर्म क्या होता है? Information and communication technology, information and computer technology, internet and communication technology या नन ऑफ these. बताइए आईसीटी का फुल फॉर्म क्या है? तो आईसीटी का फुल फॉर्म होता है information and communication technology. Option first is right. अब नेक्स्ट, अक्सर इस्तेमाल किया जाने वाला कमांडो तक आसान पहुंच प्रदान करता है। मीन्स निम्न में से ऐसा कौन है? मीन्स जैसे कोई कमांड हम बार बार उपयोग करते हैं तो उस पर हमारी पहुंच को आसान निम्न में से कौन बना देता है? Command tool, quick access tool bar, standard tool bar या शॉर्टकट टूल बार। नाम ही है क्विक एक्सेस, मतलब जिसको जल्दी से एक्सेस किया जा सके, जहां से जल्दी से एक्सेस किया जा सके। तो राइट आंसर इसका क्विक एक्सेस टूल बार। अब next, what is the full form of VIS? VIS का फुल फॉर्म क्या है? Visual identity system, visual identity system, visual identity system. तीनों ऑप्शन तो सेम हो गए भाई। यहां पे चेंज कर देते हैं, इसको कर देते हैं हम यहां पर सर्विस।
यहाँ आइडेंटिफाई कर देते हैं ना, यहाँ पर मिस्टेक हो गई थी, तीनों ऑप्शन सेम लिख गए थे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा visual identity system, option first is right. अब नेक्स्ट, कंप्यूटर के यूएसबी पोर्ट से किसे कनेक्ट नहीं किया जा सकता? माउस, प्रिंटर, पेन ड्राइव या हार्ड डिस्क। बताइए यूएसबी पोर्ट से किसे कनेक्ट नहीं किया जा सकता? तो इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन डी, हार्ड डिस्क को कनेक्ट नहीं किया जा सकता। अब next, sketch card is an example of a QR code. क्या स्केच कार्ड क्यूआर कोड का एक एग्जाम्पल है? ट्रू या फॉल्स? तो बिल्कुल आपका फॉल्स है, ऑप्शन सेकेंड is right. तो ये थी आज की 100 क्वेश्चंस की मैराथन क्लास। इसकी पीडीएफ आपको वीडियो के नीचे जो 2100 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की लिंक है वहां पर अवेलेबल मिल जाएगी। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल पर भी मैं अवेलेबल करा दूंगा, तो उसे भी आप सभी लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। आशा करता हूं कि आज की यह मैराथन क्लास आप सभी को पसंद आई हो। आप एग्जाम दीजिए आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जाम के बाद क्वेश्चंस आप हमें जरूर सेंड करिएगा। क्वेश्चंस आप हमें व्हाट्सएप पर सेंड कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट है 8181871106। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। अगर कोई भी क्वेरी है तो व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट जरूर करें। Thanks for watching my video.